जी, अधिकतर देखने में आता है आप बी एस एन एस के मंचों पे दिखाई देते हैं और फूले अंबेडकर की विचारधाराओं को बढ़ाने की बात करते हैं। बेसिकली फूले अंबेडकर की क्या विचारधारा है जिसको आप पूरे देश और पूरे समाज तक देना चाहते हैं?
ऐसा है कि जो फूले अंबेडकर की विचारधारा है, जो राष्ट्रपिता ज्योतिराव फूले हैं, अठारह सौ अड़तालीस को ये वो एक संघर्ष की शुरुआत करते हैं।
जी।
वो कहते हैं कि एक तरफ वो विचारधारा है जो क्रमिक असमानता की विचारधारा है, जो सीढ़ीनुमा गैर बराबरी है, उसकी वजह से हमको सबसे नीचे के पायदान पर रखा गया। तो वो कहते हैं कि हम समानता की विचारधारा चाहते हैं। तो फूले जी एजुकेशन के माध्यम से, शिक्षा के माध्यम से ये शुरुआत करते हैं और भारत के इतिहास में पहली बार है कि ज्योतिराव फूले अपनी पत्नी को पढ़ाते हैं, अपने जीवन साथी को पढ़ाते हैं। तो भारत के अंदर पहला महिलाओं का स्कूल खोलना, अठारह सौ अड़तालीस में स्कूल खोल के एक नया विचार, क्योंकि इन सभी जातियों को, क्योंकि जो एक जिसे हिंदू धर्म कहते हैं, ब्राह्मणी धर्म ऐसा धर्म है जिसके अंदर जातियां हैं, तो ये जातियों के में बांट के इनको सबसे नीचे के पायदान पर रखा और शिक्षा के अधिकार से वंचित किया। और ज्योतिराव फूले ने कहा कि जिनके पास शिक्षा नहीं होती वो मानव का जीवन स्तर जानवर से भी नीचे हो जाता है। तब ये शुरुआत किया उनकी शिक्षा की शुरुआत करने के बाद देश के अंदर जब बाबा साहब अंबेडकर आते हैं, जो आप बोल रहे हैं कि आप फूले साहब की, बाबा साहब की बात क्यों करते हैं, क्योंकि फूले साहब, बाबा साहब भारत की एक ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने इस देश की वर्ण व्यवस्था को, जाति व्यवस्था को, गैर बराबरी की व्यवस्था को चुनौती दे के उनके संघर्ष की वजह से भारत का संविधान आता है। तो इस देश के मूल निवासी बहुजनों को हक हकूक मिलते हैं भारत का संविधान आने की वजह से, और हमारी जो शिक्षा का शुरुआत होता है। तीन अहम जो कहते हैं कि हक होते हैं, अधिकार होते हैं, एक तो शिक्षा का अधिकार, एक जायदाद रखने का अधिकार, एक हथियार उठाने का अधिकार। ये तीनों अधिकारों से इस देश के मूल निवासी बहुजनों को, जिन्हें अछूत और सशूत कहा जाता है, शूद्र अतिशूद्र कहा जाता है, ये अधिकार छीने और इन अधिकारों को दिलाने के लिए हमारे पुरखों ने, फूले जी ने और बाबा साहब ने संघर्ष किया और भी हमारे पुरखों ने संघर्ष किया। उस संघर्ष के माध्यम से ही हम यहाँ तक पहुँच पाए। यही कारण है कि हम हर जगह मंच पर जाके कहते हैं कि फूले अंबेडकर की विचारधारा के बिना ये देश जो है यहाँ समाज नहीं बन सकता। हम बार बार बोलते हैं भारतीय समाज निर्माण संघ, हम इस देश के अंदर समाज का निर्माण करना चाहते हैं। चूँकि समाज जाति में बटा हुआ है, जाति में बटा हुआ समाज जो समाज है वो समाज नहीं बन सकता, राष्ट्र नहीं बन सकता। और बाबा साहब ने एक अहम बात कहा कि भारत देश राष्ट्र इसलिए नहीं बन सका क्योंकि हर जाति अपने आप को राष्ट्र समझती है। जब जातियां राष्ट्र समझना बंद करेंगी, समाज बनाने की तरफ अग्रसर होंगी, सब इस देश का राष्ट्र बनेगा। तो हम राष्ट्र का निर्माण बनाने का प्रयास कर रहे हैं और काफ़ी हद तक हमें सफलता मिल रही है।
आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।